नमस्कार दोस्तों, आपके अपने चैनल Teacher Job Sunil में दोबारा आपका फिर से स्वागत है। दोस्तों, दोबारा से मैं आपके सामने कुछ लेटेस्ट टीचिंग और नॉन टीचिंग वैकेंसी लेकर के आया हूं और ये जो वैकेंसी आई हुई है DAV Public School से आई हुई है। तो इस वैकेंसीज के डिटेल्स देखने के लिए वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो लेटेस्ट प्राइवेट गवर्नमेंट हर एक छोटी बड़ी टीचिंग वैकेंसी की अपडेट रोज़ाना सबसे पहले पाने के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। साथ ही साथ लेटेस्ट नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को भी दबा लें। वीडियो पसंद आए तो ज़्यादा से ज़्यादा उन लोगों को शेयर करें जिनको इस तरह की जॉब की रिक्वायरमेंट है या जो बीएड कर चुके हैं। तो चलिए इस वैकेंसीज के डिटेल्स हम जानते हैं। तो इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको वैकेंसी के साथ साथ ऑनलाइन फॉर्म कैसे फिल करना है सारी जानकारी दूंगा। तो वीडियो पे लास्ट तक बने रहिएगा, स्किप नहीं करिएगा। स्किप करने से जो है आप मेन पॉइंट मिस कर सकते हैं। तो यहाँ पे जो पोस्ट है दोस्तों, PGT English, physics, chemistry, mathematics, biology, Hindi, commerce, economics, computer science, physical education और पेंटिंग की है। इसके अलावा tgt में जो है English, science, mathematics, social science, Hindi, Sanskrit, computer, इसके अलावा music, painting, librarian, physical education. prt में जो पोस्ट है English, science, mathematics, EVS, social science, Hindi, Sanskrit, computer science, music, painting, physical education, librarian, counsellor और वेलनेस टीचर की। इसके अलावा नॉन टीचिंग में एलडीसी, यूडीसी, असिस्टेंट और ऑफिस सुपरिटेंडेंट की वैकेंसी है। pgt में आपका PG 50% marks with BEd होनी चाहिए। फिजिकल एजुकेशन में एम एमपीएड वाले अप्लाई करेंगे और जो है पेंटिंग में एमएफए वाले। इसके अलावा जो है tgt में आप देख सकते हैं पोस्ट ग्रेजुएशन या graduation 50% marks concern subject BEd, CTET या एसटेट पेपर टू होनी चाहिए। म्यूजिक में ग्रेजुएशन म्यूजिक से, पेंटिंग में बीएफए, एमएफए, फिजिकल एजुकेशन में बीपीएड, एमपीएड वाले अप्लाई कर सकते हैं। लाइब्रेरियन में एमलिब, बी लिब वाले। prt में आपका ग्रेजुएशन 50% मार्क्स बीएड और सीटेट पेपर टू है या एसटेट पेपर वन तो अप्लाई कर सकते हैं दोस्तों। डीएलएड वाले भी अप्लाई ज़रूर करें। म्यूजिक की यहाँ पे देख सकते हैं ग्रेजुएशन म्यूजिक से और पेंटिंग वाले BFA, MFA, physical education BPEd, MPEd और लाइब्रेरियन के लिए बिलिव, एमलिब वाले अप्लाई करेंगे। काउंसलर के लिए साइकोलॉजी से पीजी है आपका और post graduation with diploma career guidance और काउंसलिंग से है तो अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे जो है एलडीसी में graduation 50% marks commerce graduation को प्रीफर दिया जाएगा और MS office three year experience मांगा गया है। यूडीसी में भी सेम है आपका, कॉमर्स से ग्रेजुएशन होनी चाहिए और MS office five year experience मांगा गया है।
असिस्टेंट में ग्रेजुएशन या post graduation 50 percent marks commerce से with knowledge of drafting, account, regulation of educational department की जानकारी, टेली वगैरह की जानकारी होनी चाहिए। pgt में फाइव ईयर एक्सपीरियंस मांगा गया है, tgt में थ्री ईयर एक्सपीरियंस मांगा गया है, prt में भी थ्री ईयर एक्सपीरियंस मांगा गया है। इसके अलावा कम्युनिकेशन स्किल आपकी अच्छी होनी चाहिए, कंप्यूटर की जानकारी होनी चाहिए। टी ए डी ए नहीं दिया जाएगा। Candidate must carry one recent passport size photograph. इसके अलावा यहाँ पे आप देख सकते हैं no appointment will be consider without CTET या एसटेट जो है आपका इस फॉर्म को फिल नहीं करें। सैलरी सिक्स या सेवन पे कमीशन के हिसाब से दी जाएगी, रेगुलर अपॉइंटमेंट होता है तो। आपका जो है फ्रेशर जो है तो अबव थर्टी फाइव ईयर एज है तो अप्लाई नहीं करेंगे दोस्तों, उससे बिलो एज आपकी होनी चाहिए। अगर आपका एक्सपीरियंस है तो आपको छूट दी जाएगी। आपको कोई डाउट होता है तो आप recruitment U P zone D at the rate Gmail dot com पर जो है आप मेल करके जानकारी ले सकते हैं, या फ़ोन नंबर यहाँ पे देखिए वेबसाइट में, स्कूल के वेबसाइट में दिया गया होगा, वहाँ पे भी कॉल कर सकते हैं। ये जो वैकेंसी आई हुई है आप यहाँ पे देख लें, vacancy for DAV institution UP zone D 2023-24 के लिए जो डिस्ट्रिक्ट है वो लखनऊ, सोनभद्र, वाराणसी, रायबरेली, अयोध्या और अंबेडकर नगर, इतने डीएवी से आई हुई है। अब चलिए हम आपको दिखा देते हैं कि ऑनलाइन आप इस फॉर्म को कैसे फिल कर पाएंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैं आपको स्कूल के ऑफिशियल वेबसाइट पे लेकर के आ चुका हूँ, DAV senior secondary public school जो रॉबर्टगंज सोनभद्र यूपी में है। और आप अगर कांटेक्ट करना चाहते हैं तो हेल्प डेस्क पे कांटेक्ट करेंगे, कांटेक्ट नंबर पे, ऑफिशियल वेबसाइट से ही सिर्फ। और उसके बाद जो है वैकेंसी वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही इस तरह का पेज ओपन हो जाएगा दोस्तों। पेज ओपन होने के बाद यहाँ पे एप्लीकेशन फॉर्म का लिंक है जिस पे क्लिक करके ऑनलाइन फिल कर पाएंगे। यहाँ एडवर्टीजमेंट है, यहाँ पे जो है सारा वैकेंट इस स्कूल के लिए किस किस पोस्ट के लिए, टीचिंग नॉन टीचिंग, सारा यहाँ पे क्या क्राइटेरिया है सारा आप यहाँ से डाउनलोड करके जान लेंगे। तो चलिए अब हम इस पर क्लिक करते हैं और नेक्स्ट प्रोसेस जान लेते हैं। तो क्लिक करते ही इस तरह का पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आप देख लें recruitment director, regional director UP zone D, और जो है यहाँ पे आप अपना अप्ली-, अप्लीकेंट आईडी या फिर जो है आप ईमेल आईडी अपना देंगे फर्स्ट में। उसके बाद यहाँ पे जनरेट कोड पे क्लिक करेंगे, एक कोड आ जाएगा या फिर यहाँ पे नीचे की तरफ कोड शो करेगा दोस्तों। उसे आप यहाँ पे डाल के जो है प्रोसेस वाले ऑप्शन पे क्लिक करके नेक्स्ट प्रोसेस कर पाएंगे। तो चलिए अब मैं नेक्स्ट प्रोसेस दिखा दे रहा हूँ। तो नेक्स्ट पेज इस तरह से ओपन हो जाएगा, regional director UP zone D, और यहाँ पे देख लें आप जिस पोस्ट के लिए अप्लाई करते हैं उस पर आपको यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है। यहाँ पे pgt, tgt, prt जिस भी पोस्ट के लिए। उसके बाद जिस सब्जेक्ट के लिए अप्लाई करते हैं यहाँ पे आपको सेलेक्ट करना है। जैसे tgt के लिए अप्लाई करेंगे तो यहाँ पे tgt का जो भी सब्जेक्ट है वो आप सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पे आपको जो है स्कूल चूज़ करना होगा, फर्स्ट प्रेफरेंस किस स्कूल को देते हैं, सेकेंड और थर्ड, वो सारा आपको वन बाय वन सेलेक्ट करना है। ये देख लें स्कूल का सारा लिस्ट है वन बाय वन।
इसके अलावा जो है नीचे की तरफ आएंगे, यहाँ पे आप देख लें लिखा है if selected are you ready to join any DAV in UP zone, yes पे क्लिक करेंगे। फ्रेशर है या इन सर्विस उस पर क्लिक कर लेंगे, मेल फीमेल पे क्लिक करेंगे। उसके बाद अपना पर्सनल इन्फॉर्मेशन यहाँ पे जो है नाम, father's name, date of birth, इसके अलावा प्लेस ऑफ बर्थ सारा आप मेंशन करेंगे। आपका जो है सिंगल है या मैरिड है वो आपको यहाँ सेलेक्ट कर लेनी है। इसके अलावा if married mention the कितने चिल्ड्रेन है वो मेंशन करना है। आपका जो है कैसी है इंग्लिश वो यहाँ पे देना है, हिंदी कैसी है वो देना है, अदर लैंग्वेज क्या जानते हैं वो आपको देना है, very good, good, fair, none में। इसके अलावा यहाँ पे आधार कार्ड नंबर मांगा गया है, देख लें सात नंबर ऑप्शन में। इसके अलावा कॉन्टैक्ट डिटेल में कॉरेस्पॉन्डेंस एड्रेस यानी पत्राचार का पता, आपका मोबाइल नंबर। इसके अलावा जो है यहाँ पे ईमेल आईडी आपको देनी है। इसके अलावा यहाँ पे अगर सेम है एड्रेस, परमानेंट एड्रेस और कॉरेस्पॉन्डेंस एड्रेस तो यहाँ पे टिक करेंगे, नहीं तो यहाँ पे परमानेंट एड्रेस आप फिल कर देंगे। इसके अलावा यहाँ आपके क्वालिफिकेशन आपको देनी होगी, आप देख लें examination pass, year of passing. इसके अलावा बोर्ड यूनिवर्सिटी ना, नाम देना है, सब्जेक्ट कितना मार्क मिला है आपको, मीडियम किस मीडियम से पढ़ाई की है, टोटल मार्क, परसेंटेज और डिवीजन देना है। एड मोर पे क्लिक करेंगे, फिर एक कॉलम आ जाएगा इंटर के लिए, फिर एड मोर पे क्लिक करेंगे, नेक्स्ट ग्रेजुएशन इस पर क्लिक करेंगे, न्यू न्यू आपका ओपन होते जाएगा दोस्तों। उसके अलावा सी टेट एस टेट के बारे में डिटेल्स यहाँ पे फिल कर देंगे, बी एड के बारे में डिटेल देंगे, क्रिएटिविटी एक्टिविटी आपके पास क्या है यहाँ पे देख लें, कुछ है तो वो आप यहाँ देख सकते हैं। एड मोर करके नेक्स्ट आप जो है कॉलम ओपन कर सकते हैं। इसके अलावा आप किस स्कूल में वर्क किए अगर एक्सपीरियंस है तो वो डिटेल यहाँ से भरेंगे। एड मोर पे अगर आप ज़्यादा स्कूल में काम किए तो एड मोर पे क्लिक करके आप फिल करेंगे। एक्सपीरियंस आपका इन सर्विस है तो कितने सालों का है सारा देंगे। कंप्यूटर के बारे में क्या आपका जानकारी है यहाँ पे आप सारा देंगे। यूनिवर्सिटी ड्यूरेशन, सब्जेक्ट, रिजल्ट। इसके अलावा जो है गेम और स्पोर्ट में क्या क्या आप जानते हैं वो आप देंगे। अगर कोई यूनिवर्सिटी से आप कुछ बी पी एड वगैरह किए हैं उसका डिटेल देंगे। यहाँ पे जन कैटेगरी चूज करेंगे, general, S C, S T, O B C. Minimum accepted salary आप कितना चाहते हैं यहाँ पे देख लें। इसके अलावा टू प्रीफरेंस नंबर आपको देना है, टू गिवन नेम और उसके एड्रेस सारा देना है आपको जिसको आप जानते हो, और टोटल वर्किंग एक्सपीरियंस मेंशन करना है। आप सेल, आपका सिलेक्शन हो जाता है तो कितने दिनों में ज्वाइन करेंगे वो यहाँ देंगे। इसके अलावा यहाँ पे देख लें आप अपलोडेड स्कैन फोटोग्राफ, इसके अलावा बीएड सर्टिफिकेट, सीटेट या एसटेट सर्टिफिकेट, स्कैन कॉपी जेपीजी में। इसके अलावा जो है पोस्ट ग्रेजुएशन सर्टिफिकेट यहाँ पे अपलोड आप करेंगे दोस्तों। इसके अलावा यहाँ पे क्लिक करेंगे और सबमिट वाले ऑप्शन पे क्लिक करते ही इसे फिल कर पाएंगे। तो इस माध्यम से आप फिल करिए। कोई डाउट होता है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करिएगा। वीडियो पसंद आए तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर और लाइक करना ना भूलें। धन्यवाद।